corona वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर दक्षिण अफ्रीका की एक नई रिपोर्ट सामने आई है। दक्षिण अफ्रीका ने नवंबर के आखिरी हफ्ते में इस वायरस को लेकर दुनिया को आगाह करना शुरू किया था, जिससे दुनिया भर की चिंता बढ़ी है। भारत में भी इस वेरिएंट के केस सामने आ चुके हैं। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट डेल्टा और बीटा की तुलना में तीन गुना ज्यादा री इन्फेक्शन फैला सकता है, यानी जो लोग कोविड 19 से पहले संक्रमित हो चुके हैं उनके भी फिर से इन्फेक्ट होने का खतरा है। रिपोर्ट के मुताबिक 27 नवंबर तक कोविड पॉजिटिव हुए 28 लाख लोगों में 35,670 लोगों के दोबारा संक्रमित होने का अनुमान है। कोविड से संक्रमित होने के 90 दिनों बाद अगर किसी शख्स की रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो इसे रीइंफेक्शन माना जाता है। कई वैज्ञानिक पहले भी कह चुके हैं कि ओमिक्रॉन वेरिएंट के स्पाइक प्रोटीन में ज़्यादा म्यूटेशन है, जिसकी वजह से ज़्यादा संक्रामक हो सकता है। दक्षिण अफ्रीका में जारी इस रिपोर्ट के मुताबिक ओमिक्रॉन वेरिएंट डेल्टा वेरिएंट से ज़्यादा खतरनाक साबित हो रहा है और इस पर वैक्सीन का असर पूरी तरह से नहीं होता है। हालांकि वैक्सीन अब भी खतरनाक बीमारी के खिलाफ सुरक्षा प्रदान कर रही है। nagpur से INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।